दोस्तों नमस्कार। आपसे मैं पहले ही रिक्वेस्ट कर लेता हूं कि अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो का अग्रिम नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अब मैं आ जाता हूं आज के टॉपिक पे। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी बोला था <clears throat> कि मेरा उद्देश्य वीडियो बनाने का ये नहीं होता है कि आपको कोई भी खबर देनी है। मैं हिंदुस्तान के हर एक घटनाओं के ऊपर नज़र रखता हूं, वेबसाइट में जाकर के न्यूज़ पढ़ता हूं, यूट्यूब में जाकर के देखता हूं और फिर उसमें से कुछ ऐसा टॉपिक सेलेक्ट करता हूं जो आपके लाइफ में लॉन्ग टर्म इफेक्ट डालने वाला होता है। मुझे मालूम है कि मेरे वीडियो को लोग बाग इसलिए नहीं लाइक करते कि क्या है, इधर उधर करता रहता है, लेकिन आप देखेंगे कुछ दिनों के बाद में आप रियलाइज करेंगे कि इसका क्या फर्क पड़ता है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के collegium ने सात जजेस का ट्रांसफर रिकमेंड किया था। सात जजेस मतलब <clears throat> हाई कोर्ट के सात जजेस का ट्रांसफर रिकमेंड किया था और उसमें से तीन जजेस ने रिप्रेजेंटेशन दिया था कि हमें ट्रांसफर न किया जाए या ट्रांसफर भी किया जाए तो नजदीक के हाई कोर्ट में कर दिया जाए। 12 जुलाई के collegium के रिकमेंडेशन के अनुसार इन तीन जजेस का रिप्रेजेंटेशन रिजेक्ट कर दिया गया है और आज यानी शनिवार को 15 तारीख को कानून मंत्रालय ने इन तीनों के ट्रांसफर का आदेश जारी कर दिया गया है। अब आप पूछेंगे कि collegium सिस्टम क्या होता है। उसका इतिहास थोड़ा लंबा है, लेकिन फिर भी मैं संक्षेप में उसको बता देता हूं।
जब हमारे देश का संविधान बना था तो उस समय संविधान में ये लिखा गया था कि राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति ही हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट जजेस को अपॉइंट करेगा। यानी कि अब राष्ट्रपति किसके सलाह पे काम करता है? कैबिनेट के सलाह पे काम करता है। तो कहने का मतलब यह था कि सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट जो है वो इंडियन कैबिनेट करेगी, यानी कि केंद्र सरकार करेगी। शुरू शुरू में ये जो संविधान की प्रक्रिया थी उसका पालन किया जाता था, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ पक्षपात हुआ करता था। उन्नीस में जब श्रीमती इंदिरा गांधी देश के प्रधानमंत्री बनी और जब उन्हें काफी विरोध का सामना करना पड़ा तो उन्होंने जुडिशरी को अपने तरीके से नचाना शुरू कर दिया और यहाँ तक नौबत आ गई कि कुछ जजेस को सुपरसीड करके जूनियर जजेस को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाना शुरू हो गया, ये हो गया, वो हो गया। यहाँ मैं बता देना चाहता हूँ कि केशवानंद भारती का 1973 का केस बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको कि तेरह जजेस ने सुना था और सात छह के से उसका फैसला दिया था। जो सात जजेस ने केशवानंद भारती के फेवर में जजमेंट दिया था, उसमें से कुछ लोग तो रिटायर हो चुके थे और जो बाकी थे उनको नजरअंदाज करके जस्टिस ए एन रे को चीफ जस्टिस बना दिया गया। ये बात है अच्छा चौबीस अप्रैल 1973 को केशवानंद भारती का जजमेंट आया था। उस दिन सीकरी साहब का रिटायरमेंट था, लास्ट डे ऑफ रिटायरमेंट उन्होंने जजमेंट दिया था। उसके बाद 25 या 26 को ए एन रे को चीफ जस्टिस बना गया था और उस एलिवेशन की वजह से तीन जजेस को सुपरसीड कर दिया गया, तीन जजेस ने इस्तीफा दे दिया था। एक जज और थे जस्टिस एच आर खन्ना, उन्होंने भी केशवानंद भारती के केस में जजमेंट दिया था और उनको बाद में साइडलाइन किया गया, जज नहीं बनाया गया। एनीवे, ये कॉलेजियम सिस्टम की शुरुआत की मतलब बुनियाद है। उसके बाद 1993 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने आप एक फैसला लिया कि जजेस के ट्रांसफर के केस में <clears throat> हम लोग एक कमेटी बनाएंगे जजेस की, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिकमेंड करेगी। बाद में इसका रेफरेंस आया 98 के आसपास या 96 के आसपास कभी आया था, और सुप्रीम कोर्ट ने उसको रीइटरेट, प्रेसिडेंट ने रेफरेंस भेजा था, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रीइटरेट कर दिया और उसके बाद में फिर कॉलेजियम सिस्टम बन गया। कॉलेजियम सिस्टम का जो सबसे बड़ा शॉर्टकमिंग था, जो कमी थी, वो ये थी कि उसमें फिर एक पर्टिकुलर ग्रुप को, वकीलों के एक पर्टिकुलर ग्रुप को फेवर किया जाने लगा। अगर आप किसी एक चैम्बर से हैं जहां से कोई जज है हाई कोर्ट में, तो आपको भी, आपके चांसेस हैं कि आप जज बन सकते हो। अगर आप किसी के भाई हो, बेटे हो, बहन हो, तो भी आपको जज बनाया जा सकता है। मतलब सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम <clears throat> सिस्टम का सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज यही था कि भाई भतीजावाद शुरू हो गया। आप जानते हैं, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है कि आज की डेट में जो हिंदुस्तान के <clears throat> चीफ जस्टिस हैं, उनके पिताजी भी चीफ जस्टिस रहे हैं, और जो चीफ जस्टिस हैं उनके पुत्र जी बॉम्बे हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं। और भी ऐसे कैसे कितने जजेस हैं जिनका कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई माई बाप रहा है। 2014 में जब बीजेपी की सरकार केंद्र पे आई तो उन्होंने एक बिल पास किया जिसको हम 99th अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, और उन्होंने एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बनाया, जो यहाँ की एक <coughs> लॉबी है वकीलों की, सीनियर एडवोकेट्स की और जजेस की, उनको ये बर्दाश्त नहीं हुआ और उन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया। सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में एनजेएसी को, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को असंवैधानिक करार दिया। बोला कि ये जुडिशरी के क्षेत्र में एग्जीक्यूटिव का इंट्रूजन है, हस्तक्षेप है।
उसके बाद सरकार शांति से बैठी रही, क्या करती जब सुप्रीम कोर्ट अड़ा हुआ तो। फिर भी सरकार ने काफी रेसिस्ट किया। जब भी इनकी रिकमेंडेशन आती थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, कॉलेजियम की रिकमेंडेशन आती थी, तो उनके बारे में लॉ मिनिस्ट्री और सरकार जो है कभी वापस भेजती थी, कभी ये होती थी, ऐसा होता था, वैसा होता था, काफी मतलब टसल था, बहुत इधर उधर हुआ करता था। सो मच सो दैट के पिछले महीने या पिछले से पिछले महीने जो भारत सरकार के कानून मंत्री थे उनको हटा दिया गया। शायद ये हुआ होगा कि आपका लॉ मिनिस्टर कुछ ज्यादा ही बोलता है। हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ साहब ने भी राज्यसभा के अंदर कॉलेजियम सिस्टम की आलोचना की थी। अब गवर्नमेंट का क्या एटीट्यूड है, कैसा है एटीट्यूड है, वो तो अलग बात है, और सुप्रीम कोर्ट के जजेस का क्या एटीट्यूड है, कैसा है, समझ में नहीं आता। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ, मैं भी 12 साल से, करीब 12-13 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और हर एक जजेस का अपॉइंटमेंट के बारे में जो भी आता है उसके बारे में देखता हूँ। मैंने देखा है कि कुछ दिनों से supreme court collegium high court के जजेस को ट्रांसफर कर देता है, और उसमें से भी वो जजेस होते हैं जिन्होंने उस हाई कोर्ट में अच्छा काम किया होता है। इन तीन जजेस जिन्होंने अपने ट्रांसफर के खिलाफ रिप्रेजेंटेशन दिया था, उसमें से एक इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस दिनेश कुमार सिंह हैं, दूसरे Delhi High Court के जज गौरव कांत हैं, और तीसरे Punjab and Haryana high court के जज मनोज बजाज हैं। Punjab and Haryana high court के जज मनोज बजाज को इन लोगों ने इलाहाबाद हाई कोर्ट शायद ट्रांसफर किया है और वो बोल रहे हैं कि मुझे इसी कोर्ट में रखो। गौरव कांत को Delhi High Court से हटा करके कलकत्ता हाई कोर्ट ट्रांसफर किया है। गौरव कांत ने रिप्रेजेंट किया था कि मुझे भी अगर रखना है तो यहीं रखो, नहीं तो आसपास के किसी हाई कोर्ट में डाल दो, कलकत्ता मत भेजो। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जस्टिस DK Singh को, दिनेश कुमार सिंह को इलाहाबाद हाई कोर्ट से केरला हाई कोर्ट भेजा जा रहा है।
अब क्यों भेजा जा रहा है, क्या है, वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मालूम है, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम को मालूम है, उस बारे में कमेंट नहीं करना चाहता। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूं कि जजेस का जब ट्रांसफर होता है तो सुप्रीम कोर्ट के जो कॉलेजियम है वो उनकी कुछ बातों को ध्यान रखते हैं। और मुझे जहां तक डीके सिंह के बारे में याद आ रहा है, डीके सिंह साहब एक ऐसे जज थे जिन्होंने हिम्मत करके यूपी के कुख्यात गुंडे मुख्तार अंसारी के खिलाफ जजमेंट दिया था। गौरव कांत साहब के ट्रांसफर के खिलाफ Delhi high court bar association Delhi high court bar association ने 17 तारीख को स्ट्राइक कॉल किया है। उन्होंने सभी वकीलों से रिक्वेस्ट किया है या सब कॉल किया है कि 17 तारीख को कोर्ट का काम ना करें। मतलब अगर Delhi high court bar association Gaurav Kant साहब के ट्रांसफर के खिलाफ स्ट्राइक कॉल कर रहा है, इसके मतलब गौरव कांत साहब का भी उसमें पूरा समर्थन है, कंसेंट है। कहने का मतलब यह है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि हाई कोर्ट के जजेस कॉलेजियम सिस्टम से ऊब गए हैं, कॉलेजियम सिस्टम को नहीं मानना चाहते हैं और वो उसको रेसिस्ट कर रहे हैं। हाँ, मुझे याद आया, एक और मैं बात बता देता हूं। 2019 की बात है या 2020 के शुरुआत की बात है, बॉम्बे हाई कोर्ट के एक सीनियर जस्टिस एससी धर्माधिकारी साहब को इन लोगों ने प्रमोट करके चीफ जस्टिस बनाया और वहां से शायद झारखंड या छत्तीसगढ़ समथिंग लाइक that कहीं पर उनको वो ट्रांसफर कर रहे थे। जस्टिस एससी धर्म धर्माधिकारी साहब की तबीयत खराब रहती थी, उन्होंने रिप्रेजेंट किया कि मुझे अगर आपको एलिवेट करना है तो यहीं करो, मेरे, मेरी तबीयत खराब रहती है और मुझे ट्रांसफर मत करो। कॉलेजियम सिस्टम ने उनकी उस रिक्वेस्ट को, उस रिप्रेजेंटेशन को निकार, नकार दिया और उसका परिणाम यह हुआ कि भारत की जनता एक ऑनेस्ट, डेडिकेटेड, लर्नेड जज से हाथ धो के बैठी। जस्टिस एससी धर्माधिकारी ने इस्तीफा दे दिया। अगर जस्टिस धर्माधिकारी चाहते तो वो उस हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बन के जा सकते थे और उसके बाद भी वो सुप्रीम कोर्ट आ सकते थे, लेकिन नहीं। मैंने जस्टिस धर्माधिकारी के सामने कई केसेस आर्ग्यू किए हैं।
वो आपके मतलब मैं अगर और किसी और शब्द का इस्तेमाल करूं तो वो वकीलों के प्राण पी जाते थे कि आप ये बताइए, ये बताइए। उनके मतलब उनके सामने आर्गुमेंट करने का मतलब ये है you have to be hundred percent thorough in the subject only then. उनका परिवार पूरा पूरा मतलब बाप दादा सारे के सारे वो लीगल प्रोफेशन से ही थे, तो उनको वो थॉरो थे। तो वो भी एक रेसिस्टेंट था। इसके बाद एक बॉम्बे हाई कोर्ट की जज थी विजया तहलरानी, उनको भी यहाँ वहाँ ये ट्रांसफर कर रहे थे, वो नहीं जा रही थी, उनकी भी तबीयत खराब रहती थी। अल्टीमेटली उनको वहां से मद्रास हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया, वो मद्रास हाई कोर्ट गई और फिर वहीं से शायद इस्तीफा दे दिया था या पूरा टेन्योर किया था, मुझे मालूम नहीं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब हाई कोर्ट के जजेस को मालूम पड़ गया है कि कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है और कॉलेजियम सिस्टम से एक पर्टिकुलर तबके को ही फेवर किया जाता है, तो वो लोग इसका विरोध कर रहे हैं। एक और चीज मैं बता देता हूं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो पब्लिक को न्याय देने के लिए सबसे सर्वोच्च संस्था है, वो कैसा नाटक करते हैं, कैसा ड्रामा करते हैं, उसका एक उदाहरण मैं आपको और दे देता हूं, और वो है जस्टिस चेलमेश्वर का। Justice Chelameswar and justice Deepak Mishra दोनों ने एक ही दिन सुप्रीम कोर्ट ज्वाइन किया था, शपथ ली थी। अब सवाल यह होता है कि किसने शपथ पहले ली? सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्री ने या सुप्रीम कोर्ट के उस समय के जजेस ने कुछ ऐसा किया कि सीनियर होने के बावजूद भी जस्टिस चेलमेश्वर को दीपक मिश्रा के बाद शपथ दिलाई गई, और उस चक्कर में जस्टिस चेलमेश्वर सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस नहीं बन पाए। उनको इस बात का मलाल रिटायरमेंट तक रहा और हमेशा वो बोलते रहते हैं। यहाँ पे ये बता देना चाहता हूं कि जस्टिस दीपक मिश्रा पूर्व चीफ जस्टिस रंगनाथ मिश्रा के भतीजे थे, ऐसा कुछ उनकी रिश्तेदारी थी। तो देखते हैं सत्रह तारीख को Delhi High Court में बार एसोसिएशन क्या करती है और सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से इसके बारे में <clears throat> क्या रुख अपनाता है और ये तीनों जजेस क्या रुख अपनाते हैं। फिलहाल मामला तो बिल्कुल टर्मोइल में है, मतलब आप सोचिए कि वो मिक्सी में मिक्सर सब कुछ डाल दिया गया है और नाउ वही मिक्सी स्टार्ट होने का इंतजार करिए और देखिए कि हाँ भाई क्या होता है। लेकिन कुछ ना कुछ तो निकल के आएगा। इस कॉलेजियम सिस्टम को जाना ही चाहिए अगर हिंदुस्तान को बचाना है और अगर देश के में कानून का राज स्थापित करना है तो इस कॉलेजियम सिस्टम को जाना ही चाहिए। मैं इस बारे में पूरी तरीके से अपनी राय कॉलेजियम सिस्टम के खिलाफ देता हूं, क्योंकि मैंने भी बहुत कुछ ऑब्जर्व किया है जिसको मैं ओपन स्ट्रीम में यहाँ पर नहीं बोलना चाहता। खैर, आशा करता हूं कि ये वीडियो विश्लेषण आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप मेरे वीडियो को दोबारा रिक्वेस्ट करता हूं, आप इसको लाइक करिए, मेरे वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबा दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। नमस्कार।